देश में शक्कर का सीजन सवा महीने बाद अक्टूबर में शुरू होने जा रहा है, यानी 2022-23 में शक्कर कुल उत्पादन 400 लाख टन होने का आकलन लगाया गया है। कुल उत्पादन में से 45 लाख टन शक्कर को एथेनॉल उत्पादन के लिए उपयोग किया जा सकता है। मिली जानकारी के मुताबिक अगले शक्कर वर्ष में सरकार शक्कर का निर्यात कोटा भी घटा सकती है, क्योंकि एथेनॉल उत्पादन के लिए शक्कर का उपयोग 10 फीसद से ज्यादा बढ़ता दिखाई दे रहा है। दरअसल एथेनॉल उत्पादन के दबाव के बीच शक्कर के घरेलू स्टॉक को बनाए रखने की चुनौती सरकार के सामने होगी। माना जा रहा है कि ऐसे में निर्यात कोटा कम ही रखा जाएगा। हालाँकि भारत घरेलू जरूरतों के लिए 60 लाख टन शक्कर का बफर स्टॉक बनाए रखेगा, ताकि घरेलू बाजार में कीमतों में तेजी ना हो। जानकारों का कहना है कि महँगाई को नियंत्रित करने के लिए यह नीति जरूरी भी है। ऐसे में सरकार निर्यात कोटा भी दो अलग-अलग चरणों में जारी कर सकती है। नए शक्कर वर्ष में कुल मिलाकर 80 लाख टन निर्यात की अनुमति दी जा सकती है। ताजा वर्ष में शक्कर का निर्यात 110 से 112 लाख टन तक पहुँचता दिख रहा है। Bureau report, market times TV.